Hello everyone, my name is Aditi Chaudhary. Welcome to my channel. अक्सर हमें अपनी डेली लाइफ में ऐसे सेंटेंसेस बोलने की ज़रूरत पड़ती है जैसे ये कपड़े छत पर ले चलो, मुझे घर ले चलो, चटाई आंगन में ले चलो, अपने साथ कुछ पैसे ले चलो। ऐसे हिंदी के सेंटेंसेस को english में बोलने के लिए हम टेक वर्ड का यूज़ करते हैं। टेक का सेंस ऐसे सेंटेंसेस में ले चलो से किया जाता है। इसको लेकर सेंटेंसेस बनाने का कोई वेल डिफाइंड रूल तो नहीं है क्योंकि हम इसको सेंस के अकॉर्डिंग सेंटेंस में अप्लाई करते हैं। लेकिन don't worry, आप जैसे जैसे एग्जाम्पल्स देखेंगे आपको बहुत ईजीली समझ में आता जाएगा कि इसको लेकर सेंटेंसेस कैसे बनाते हैं। बहुत ही सिंपल है। तो चलिए आप कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं जिससे आपको इसका मतलब पूरी तरह से समझ में आ जाए। ये कपड़े छत पर ले चलो। Take these clothes on the terrace. Take these clothes on the terrace. मुझे घर ले चलो। Take me home. Take me home. चटाई आंगन में ले चलो। Take the mat to the yard. Take the mat to the yard. अपने साथ कुछ पैसे ले चलो। Take some money with you. Take some money with you. ये सामान मेरे कमरे में ले चलो। Take this stuff to my room. Take this stuff to my room. बच्चों को खेलने के लिए गार्डन में ले चलो। Take the kids to the garden to play. Take the kids to the garden to play. इस कुर्सी को बाहर ले चलो। Take this chair outside. Take this chair outside. अपनी किताबें ऊपर ले चलो। Take your books upstairs. Take your books upstairs. अब एक सेंटेंस आपके लिए, ये Table Kitchen में ले चलो। इसको हम english में कैसे बोलेंगे, या आप मुझे कमेंट्स में बताइए। इस वीडियो में इतना ही। अगर आपने इससे कुछ सीखा है तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा, जिससे मेरे रोज़ आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशंस सबसे पहले आप तक पहुंचेंगे। चलिए अब हम मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए लेसन के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।